आज बनाएँगे Khatta Moong. उसके लिए मैंने यहाँ पे moong को बॉईल कर लिया है, हल्का सा सॉल्ट डाल के। उसके बाद हम लेंगे Curd, उसके अंदर लेंगे हम turmeric powder, red chilli powder और धनिया पाउडर और सॉल्ट अपने स्वाद के अनुसार। बेसन लेंगे और उसको मिक्स कर देंगे। एक पैन में तेल गरम करने के लिए रख देंगे। उसके अंदर राई के दाने, जीरा, hing, curry leaves, अदरक और एक green chili लेंगे। अब हम बॉईल किए हुए moong ऐड कर देंगे। उसके अंदर हल्दी पाउडर पहले मैंने वहाँ पे यूज़ किया था Curd के साथ, तो अब मैं थोड़ा लूँगी Red Chilli Powder और उसको सबको मिक्स कर देंगे। और दही बेसन का मिक्सर भी ऐड कर देंगे और उसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। उसके बाद हम उसमें आधे कप जितना मैं टोटल पानी यूज़ कर रही हूँ, थोड़ा पानी मैंने यहाँ पे दही वाले बर्तन में लिया है, वो ऐड कर देंगे और थोड़ा पानी बाद में ऐड कर दूँगी। और उसको हम मीडियम फ्लेम पे पकाएँगे जब तक ये बेसन है हमारा अच्छे से पक जाए तब तक। चार से पाँच मिनट में ये अच्छे से पक जाएगा और ये हमारे खट्टे moong बन के रेडी हो जाएँगे। अब हम स्टोव कर देंगे। हमारे खट्टे moong बन के रेडी है। और हम ऐड करेंगे coriander leaves थोड़ी सी और चावल के साथ सर्व करेंगे।